bollywood actor Pankaj Tripathi एक ऐसे कलाकार हैं जो हर किरदार को बखूबी अपना बना लेते हैं। जानना चाहेंगे पंकज त्रिपाठी के घर आज पहुंचे हैं, उनके गांव आज पहुंचे हैं और उनके जो मित्र हैं जो बचपन से उनके साथ खेले हैं और उनकी जो बचपना बीती है उन तमाम मित्रों से, परिजनों से जानने की कोशिश करेंगे, बात करेंगे। और ये तमाम लोग मौजूद है यहाँ पर। और सबसे पहले हम यहाँ इनके जो मित्र हैं जो बचपन से उनके साथ खेले हैं और उनके बचपना जिनके साथ बीती है, इनसे हम जाने। क्या नाम है आपका?
राजन कुमार तिवारी।
अच्छा राजन जी, ये बताइए, पंकज त्रिपाठी तो आज bollywood के जाने माने चेहरे माने जाते हैं और कई फिल्मों में उन्होंने काम किया है। आपकी बचपना भी उनके साथ बीती है, तो क्या बचपन की कुछ यादें बताएं उनके बारे में कि, कि किस तरह के थे और क्या करते थे और आखिर एक वो फिल्म इंडस्ट्री की तरफ रुख कैसे अपना लिए?
सरल स्वभाव के थे और काफ़ी मिलनसार थे और संघर्षशील थे, संघर्ष करते थे। उसके बाद पटना गए पढ़ने के लिए, वहाँ पढ़ाई किए, उसके बाद से छात्र नेता भी रहे और वहीं से गांव में भी नाटक होता था और वहाँ से उनका हुआ तो इसलिए फिल्मी इंडस्ट्रियल में जाना पड़ा।
वर्तमान की परिवेश अगर बात की जाए तो अभी जो जब गांव आते हैं आप लोगों से किस तरह से बात होती है और आम जो गांव के लोगों से किस तरह से वो मिल मिलते हैं?
जी, बहुत सरल, कोई अथी नहीं रहता है, सबसे मिलते हैं, कोई भेदभाव नहीं रहता है। आते हैं तो दातुन लेकर पूरे गांव, पूरे बस्ती में हर घर जाकर सभी लोग से मिलते हैं।
आप बताइए, क्या नाम है आपका?
जी, राकेश उपाध्याय।
राकेश जी, आपके साथ भी पंकज त्रिपाठी की काफ़ी बचपना बीता है, आप लोग काफ़ी साथ में खेले हैं, पढ़ाई किए हैं, तो कुछ यादें उनका बताएं कि किस तरह से आपके साथ बीता था उनका।
देखा जाए, हम लोग तो साथ से बचपन से ही एक ही साथ रहे हैं, पढ़ना, उठना, बैठना, यहाँ तक कभी कभी सोना भी होता था। अलग अलग हम लोग हैं, यहाँ से थोड़ा सा दूरी पर हमारा घर है, लेकिन साथ में सोना भी होता था। और यादें हर चीज़ जो है वो अगर अगर मानी जाए आज तो याद ही है, क्योंकि शुरू से ही, बचपन से ही ये मैं और पंकज जी और ये जो राजन जी हैं, ये हम तीन जन अधिकतर साथ में रहा करते थे। तो देखिए, सबसे बड़ी बात किस्मत की है। जैसा कि मैं बताया कि यहाँ पर बहुत पहले से नाटक होता था, तो यहीं नाटक लिखा जाता था और यहीं पे एक माह पहले से हम लोग यहाँ रिहर्सल उसका किया करते थे और उसके बाद में एक दिन स्टेज रिहर्सल होता था। फिर जो नाटक का प्रदर्शन वो एक जो अंतिम दिन होता था, उसके लिए हम लोग डेढ़ दो महीना से प्रयास में रहते थे। तो अब रह गई बात कि एक आ, मतलब जैसा कि जो माना जाता है कि किस्मत बड़ी है, और यहाँ राजन जी हैं और पंकज जी तो अभी हमारे हम लोगों के साथ नहीं हैं यहाँ पर, लेकिन ये ज़रूर है कि ये राजन जी बताएंगे कि हम तीनों की कल्पना थी एक दिन कि हम लोग कुछ बहुत बड़ा काम करेंगे। तो हम लोग यहीं रह गए।
अच्छा राजन जी, ये बताइए, जो नाटक वो करते थे तो सबसे ज़्यादा रोल किस का अदा करते थे वो?
को, कोई रोल में हिचकते नहीं थे।
जी,
एक बार माने समस्या तो देहात में होती है लेडीज़ रोल की, तो लेडीज़ रोल कोई नहीं मिला तो खुद को लेडीज़ भी बन गए और जी जी बेहतर प्रदर्शन किए।
बेहतर प्रदर्शन। उनके बड़े भाई हमारे बीच मौजूद हैं, नाम क्या हुआ?
विजेंद्र नाथ तिवारी।
अच्छा विजेंद्र जी, हम ये जानना चाहेंगे कि चूँकि पंकज त्रिपाठी आपके छोटे भाई हैं और काफ़ी आपने उनको गोद में खिलाया भी होगा, कई तरह के उनके बारे में जानते होंगे, तो उनका कुछ यादें बताएं।
पंद्रह साल छोटे हैं। यादें बचपन से ही प्रतिभा थी, जिस काम को करते थे सीरियस होके करते थे, और उनमें दिख रहा था कि कुछ जिस फील्ड में जाएंगे अच्छा ही करेंगे। हाँ,
तो क्या उनमें जाने की इच्छा थी शुरू से? और एक इधर
शुरुआती दौर में तो कोई इच्छा ही नहीं थी कि यही होगा वो होगा, माने जो ऐसे परिवार में चलता है डॉक्टर इंजीनियर डॉक्टर इंजीनियर, यही एक ग्रामीण परिवेश में तो लोग कहता है। तो हम इंजीनियरिंग की पढ़ाई किए तो पिताजी को ही था कि चाहे परिवार को ही डॉक्टर बने, तो यहाँ से हाई स्कूल करने के बाद पटना में उनका इंटरमीडिएट में नाम लिखा गया। वो उसके बाद डॉक्टरी की कोचिंग वोचिंग करने लगे, लेकिन इत्तेफाक से दो बार दिए, नहीं हुआ। और उसी दरमियान एक छात्र आंदोलन हुआ मधुबनी में, छात्र को गोली लगी थी, तो सारे छात्र यूनियन जो थे जितने तरह के, जितने पार्टी के, सब कोई मिलजुल के छात्र के रूप में आंदोलन किए। उस समय वो विधानसभा परिसर में एक कमांडो दस्ता के रूप में उनको विधानसभा के अंदर उन लोगों को जाना था, उस उसी का हेड ही थे और दो तीन लड़के चले गए, गिरफ्तार हुए। उसके बाद ये लोग जेल में गए। और अभिनय की प्रति बीज तो उनको गांव ही में थी, लेकिन जब वह छात्र आंदोलन के रूप में गिरफ्तार होकर जेल में गए तो वहाँ कुछ साहित्यकारों से मुलाकात हुई और उन लोग कहा कि भाई तुम्हारा साहित्य में रुचि है तो तुम थोड़ा साहित्य पढ़ो वढ़ो। वहीं से उसको और प्रेरणा बढ़ती गई और उसके बाद वो साहित्य और अभिनय दोनों एक साथ का चीज़ है, तो वो देखने के लिए कालिदास रंगालय में चाहे वो प्रेमचंद रंगशाला जहाँ जहाँ नाटक होता था जाते थे। और उसके बाद मन में हुआ कि कुछ हम भी करें, तो एक दो ग्रुप से साथ मिल के कहे कि भाई हम भी करेंगे, तो छोटा मोटा कुछ रोल काम मिला उसमें लगे रहे और रुझान बढ़ते गया। ऐसे करते करते भारत रंग महोत्सव में दो तीन बार दिल्ली गए। उसके बाद एनएसडी की तैयारी में की। एनएसडी के पूर्व एक बार एशियन थिएटर फेस्टिवल टोक्यो तक पहुँचे। वहाँ से जब लौटे तो उसकी उस साल जब दिए एनएसडी में इंट्रेंस, तो एनएसडी वालों की मजबूरी हो गई और इनकी प्रतिभा कोई दबा नहीं सका, एनएसडी में एडमिशन हुआ।
पहला फिल्म कौन था इनका जिससे काफ़ी नेम फेम हुआ और जिससे इनकी प्रसिद्धियाँ हुई?
प्रसिद्धियाँ तो वही गैंग्स ऑफ वासेपुर 2012 में।
गैंग्स ऑफ वासेपुर से इनका प्रसिद्धि हुई। इसके पहले उन्होंने कोई और फिल्म?
बहुत बहुत धर्म फिल्म किए थे, एक आर्ट फिल्म था धर्म। उसके पहले एक एनएसडी में छब हॉस्टल में ही थे, तो एक रन, एक सीन का रन में एक सीन था बिहारी ठग का, जो कौआ बिरवानी, पाँच रुपये में क्या खाओगे, कौआ कौआ बिरवानी नहीं खाओगे तो क्या खाओगे, वही कौन राजदान है उसके साथ था।
अभी एक और फिल्म इनकी आने वाली है और रिलीज होने वाली है 83। 83 के बारे में क्या कहेंगे, किस तरह का?
अब यही लोग से सुन के कह रहे हैं कि जो उसमें छुपा हुआ जो कैरेक्टर था, जो मैनेजर का वो क्या नाम था उसके, मान सिंह का, तो हाँ वो जो सामने नहीं आया था उसको ही जितना हो सकेगा आप जागरूक करके सामने लाएंगे। आज के डॉक्टर हैं, अपने एक्टिंग से, संवाद से, अपने इसे समाज में डॉक्टरी का काम करें, समाज सुधार भी एक डॉक्टरी ही है। और हर उनके फिल्म और एक्टिंग में कुछ इस तरह की बातें होती है जो उसमें सुधार होना चाहिए। तो डॉक्टर जो है सो शरीर के रोग को छुड़ाता है, इस समाज के रोग को छुड़ाने के लिए काम कर रहे हैं, और ये होना भी चाहिए। हम बहुत खुश हैं।
आप बताइए, आप यहाँ युवा हैं और युवाओं के लिए उस किस तरह से प्रेरित करते हैं, प्रेरणा के स्रोत बने हुए हैं, और गांव आते हैं तो किस तरह से वो आप लोगों से बातें करते
गांव आने पे तो एक अजब सा माहौल हो जाता है, मतलब यूँ लगता है कि एक त्यौहार है।
हैं? हाँ।
उनका आना हम लोग एक त्यौहार की तरह सेलिब्रेट करते हैं। माहौल माहौल एकदम से मज़ा आ जाता है जब वो आते हैं तो। लिट्टी लगना, घूमना खेतों में, नदी के किनार पे जाना, ये का हुआ है रे, ये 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 हुआ है, रोड बनना, मतलब किस गांव के विकास है, क्या कर रहे हो कि कोई लड़का मिल गया, अरे ये उनका लड़का ना है, ये क्या करता रहे बाबू, तो हम दिल्ली बानी, तो हम ये जो भोपाल बानी, चाहे इंजीनियरिंग करते नहीं या कुछ भी, मतलब प्रोत्साहित करते रहते हैं कि जो भी करना है दिल से करो और अच्छा करो।
यानी कि गंवही अंदाज में वो अपना रूप रूप दिखा देते हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ठेठ ठेठ वही अंदाज में हाफ पैंट निक्कर पहनेंगे, माथे पे अंगोछी रहेगा और निकल जाएंगे हम लोग इधर भ्रमण के लिए। जो भी उनके टाइम के लोग मिल गए तो उनसे भी वैसे ही, अ फलनिया का हाल बा हो, ठीक बड़ा, आवा यार, ऐसे करके बात होता है। या ये मतलब हम बता नहीं सकते, शब्दों में नहीं बयां हमें।
तो निश्चित तौर पर शब्दों में बयान नहीं कर सकते हैं, क्योंकि समझ सकते हैं कि जो अपने गांव और समाज के साथ जुड़ा हुआ हो, वो किस तरह से गाँव ही अंदाज में यहाँ पर जब भी आते हैं, वो अपने गांव का पूरा भ्रमण करते हैं, हर लोगों से वैसा ही बात करते हैं जहाँ जिससे एक आम लोग बात करते हैं कि किस तरह से वो यहाँ पर जब भी आते हैं, जब भी उनको छुट्टी मिलता है, जब भी उनको मौका मिलता है, अपने गांव एक बार ज़रूर आते हैं। और एक बार फिर 83 जैसे फिल्म को रिलीज हो रही है और ऐसे में हर लोगों की यह प्रतीक्षा है, इंतज़ार है 83 का देखने के लिए। और जैसा कि आपने उनके मित्र के भी जुबानी जाना कि किस तरह से वो नाटक करते करते आज फिल्म इंडस्ट्री तक पहुंचकर नाम कमा रहे हैं। अटल बिहारी पांडे, ETV Bharat, Gopalganj.